बिहार के कैमूर से अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जहां शादी कराने वाले अगुआ को लड़के वालों द्वारा मोटे रस्सी से पेड़ में बांधकर जलील किया गया और उसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया गया। मामला कैमूर जिले के बेलाव थाना क्षेत्र के उफरौली गांव का है। बताया जाता है उफरौली गांव के रामसेवक पांडे के लड़के का शादी कराने की बात अगुआ द्वारा कहा गया था। इसी बीच अगुआ कई बार पांडे के घर पर ठहरे और बात विचार किया। अगुआ द्वारा पांडे से लड़के के छेका कराने के लिए लड़की वालों को लाने की बात कही गई थी, लेकिन अगुआ द्वारा कई बार समय देने के बाद ऐसा नहीं किया गया तो इस पर बात को लेकर अगुआ वाले पर लड़के वाले खफा हो गए। फिर क्या था, बगल के गांव के इंग्लिशपुर गांव के अगुआ वीरेंद्र दुबे के घर पर पहुंचकर शिवसागर थाना क्षेत्र के ककई राम गांव के विपिन पांडे एवं दुबे को पकड़कर उफरौली गांव में लड़के वालों द्वारा लाया गया, जहां दोनों अगुआ को गांव के रास्ते में एक पेड़ के मोटे रस्सी से बांध कर जलील किया गया। यहां तक कि अगुआ का वीडियो बनाकर भी वायरल कर दिया गया। इस दौरान अगुआ से जो रुपए खर्च हुए थे उसे देने की बात कह रहे थे, लेकिन यह काम लड़कों पक्ष वाले को मानवता को शर्मसार करने वाला था और अपने आप को कानून के हाथ में लेने वाला था, जबकि लड़के वालों द्वारा सीधा दोनों अगुआ को लेकर पुलिस के पास जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। हालांकि बेलाव पुलिस को इस मामले की सूचना मिली तो मौके पर पहुंचकर दोनों अगुआ एवं लड़के के पिता यानी दोनों पक्षों को हिरासत में लेकर थाने पहुंची, जहां पुलिस द्वारा हिरासत में लेने के बाद थाने लाने के बाद दोनों पक्षों से पूछताछ की। फिर पुलिस दोनों पक्षों को लेकर कैमूर एसपी के पास पहुंची। वहां एसपी ने दोनों अगुआ एवं लड़के के पिता से पूछताछ की। लड़के के पिता ने बताया कि हम लोग आपस में रिश्तेदार हैं, अगुआ को गांव के लड़कों द्वारा बांध बांधा गया था, मैंने आकर छुड़ाया। फिर अगुआ द्वारा बताया गया कि हम लोग एफआईआर दर्ज नहीं करना चाहते, सुलह समझौते करने चाहते हैं। वहीं इस मामले में कैमूर एसपी दिलनवाज अहमद ने बताया कि ये शादी का मामला है और दोनों आपस में रिश्तेदार ही हैं, केस नहीं करते हुए सुलह समझौते की बात कर रहे हैं, इसलिए पुलिस द्वारा कागजी प्रक्रिया पूरी करने के बाद तीनों को छोड़ दिया जाएगा।
एक मामला है सर जो है लड़का वाले लड़की के घर वाले को बंधक बना दिया
ये लोग कुछ आपस का शादी ब्याह का मैटर था, कुछ ये लोग शादी ब्याह करने से इनकार कर दिए थे, उसी में कुछ थोड़ा देर विवाद हुआ था, पुलिस तत्काल पहुंची। बाद में ये दोनों पक्ष कोई भी एफआईआर करने को राजी नहीं है और ये बोले कि हम लोग का आपस का मामला था, कोई इस तरह की बात नहीं।
सर पेड़ में बांधने का मामला आ रहा है सर।
अभी तक जो सूचना मिली थी, पुलिस गई थी, एक video viral भी हुआ था, लेकिन ये लोग इनकार कर रहे हैं कि हम केस नहीं करेंगे, हम लोग का आपस का कुछ इस तरह का मामला।
सर पुलिस की पहल से पेड़ तो अब सर पुलिस की पहल से पेड़ से छुड़ाया गया।
अभी पुलिस जांच पड़ताल कर रही है। हाँ, वो तत्काल वहाँ पुलिस पहुंची थी और दोनों को थाने लाए थे, दोनों पक्षों को, लेकिन वो लोग केस करने से इनकार कर रहे हैं, लेकिन अभी जांच पड़ताल कर रही है पुलिस।